दोस्तों, हाल ही में असम सरकार ने राज्य में 15 सितंबर को सुबह 10 बजे से दोपहर के डेढ़ बजे तक इंटरनेट सेवाएं बंद कर दिया था। दरअसल राज्य सरकार ने ऐसा फैसला सरकारी नौकरियों के लिए होने वाली भर्ती परीक्षा में नकल रोकने के लिए लिया है। हालांकि ये पहला मामला नहीं है कि किसी राज्य में इंटरनेट सेवाएं बंद की गई हो। इससे पहले भी बहुत से से ऐसे मामले हैं जिनके लिए देश में बहुत सारे राज्यों में इंटरनेट सेवाएं बंद किया गया था। इन सभी मामलों को देखकर आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि क्या कोई मुख्यमंत्री या राज्य सरकार ऐसे ही राज्य में इंटरनेट सेवाएं बंद करवा सकती हैं? क्या इसके लिए कोई नियम कानून नहीं है? दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आइए तो जानते हैं कि इंटरनेट सेवाएं कब बंद किया जा सकता है। दोस्तों, भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में इंटरनेट सेवाओं को बंद करवाना किसी राज्य के मुख्यमंत्री के लिए एक अत्यंत संवेदनशील और गंभीर फैसला होता है। ये कदम तब उठाया जाता है जब राज्य की सुरक्षा या शांति व्यवस्था बनाए रखने की आवश्यकता होती है। इसके अलावा सांप्रदायिक हिंसा, आतंकवाद या किसी ऐसी अफवाह को फैलने से रोकने के लिए भी इंटरनेट सेवाएं बंद करा दी जाती हैं जिससे देश की एकता और अखंडता पर खतरा हो। हालांकि उस स्थिति में भी ऐसा करने के लिए कई तरह की कानूनी और संवैधानिक प्रक्रियाओं का पालन करना होता है। चलिए तो जानते हैं कि आखिर किस कानून के तहत इंटरनेट सेवाएं बंद की जाती है। दोस्तों, इंटरनेट बंद करने के लिए भारत में कानूनी रूपरेखा भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह सौ पिचासी के तहत निर्धारित की गई है। इस अधिनियम की धारा पाँच के मुताबिक केंद्र सरकार या राज्य सरकारें राष्ट्रीय सुरक्षा, राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था या किसी आपराधिक गतिविधि की रोकथाम के लिए इंटरनेट सेवाओं को निलंबित कर सकती हैं। आपको बता दें कि इंटरनेट बंद करने का आदेश सीधे मुख्यमंत्री के हस्ताक्षर से जारी नहीं किया जा सकता, बल्कि इसका फैसला भारत सरकार के temporary suspension of telecom services rules 2017 के तहत लिया जाता है। इसे आप सस्पेंशन रूल्स के नाम से भी जानते हैं। इस नियम के अनुसार राज्य के मुख्य सचिव या गृह विभाग के प्रमुख सचिव को आदेश जारी करना होता है और यह आदेश गृह मंत्रालय द्वारा पास होना चाहिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।